देखो, कल जो मैंने फिल्म देखी ना, वो मेरे फिल्म देखने के इतिहास में एक लौती ऐसी पहली फिल्म बन गई है जिसको देखकर मेरी रूह कांप गई। हालांकि मैं इस फिल्म को थर्सडे को ही कवर करने वाला था, लेकिन सबटाइटल इशू हो गया था तो मैं उसको देख नहीं पाया। बट कल जब सबटाइटल आया तो मैंने हाउसफुल थिएटर में एक ऐसी फिल्म को एक्सपीरियंस किया जिसका नाम है the goat life starring Prithviraj Sukumaran. अब देखो, आदमी सक्सेस होने के बाद ना उस काम को करता है जिसमें उसको कम मेहनत करनी पड़े, लेकिन सोचो Prithviraj Sukumaran एक वो एक्टर है जो सक्सेस रहने के बाद भी अपनी एक फिल्म को 16 साल दिए। भाई इतने टाइम में तो किसी का हंसता खेलता करियर बन जाए, और यही 16 साल वाली जर्नी वो भी एक फिल्म को लेके ऑडियंस के अंदर इतना ज्यादा हिट कर देगी। भाई साहब जहां जहां फिल्म लगी है वहां वहां हाउसफुल है। राजस्थान में मेरा एक दोस्त है, वो बोला कि भाई यहां पर भी थिएटर फुल हाउसफुल है। फिल्म की कहानी सच्ची घटना पर आधारित है, जहां पर नजीम मोहम्मद करके बंदा है जो सऊदी जाता है काम के चक्कर में, लेकिन वो भटक जाता है एंड फिर तड़प जाता है घर वापस आने को। अब फिल्म का ड्यूरेशन 3 घंटा है, ये मैं आप लोग को बता रहा हूं तब जाके पता चलता है, वरना आप फिल्म देखोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि फिल्म की कहानी ही ऐसी तड़पाती है जहां पर सऊदी में वो बंदा रेत के अंदर फंस जाता है और वो जगह ढूंढता है कि भाई मेरे को रोड रास्ता दिखे, मैं अपने घर जाऊं। लेकिन इसी बीच में उसकी जो तड़प है, उसकी जो भूख है, उसकी जो प्यास है, उसका जो दम घुटना है, ये सारे चीज आपको अंदर से झकझोर के रख देगा। इनफैक्ट आप थिएटर में बैठे बैठे बार बार पानी पियोगे, उसकी तड़प इतनी है कि आपको प्यास लग जा रही है। देखो ये फिल्म देखने के बाद मैं इतना तो समझ गया कि आज के टाइम पे मलयालम इंडस्ट्री का कोई कंपटीशन है तो वो खुद मलयालम इंडस्ट्री है। साल ढंग का शुरू भी नहीं हुआ कि ये लोग अपना ही आपस में रिकॉर्ड तोड़ते जा रहे हैं। पहले ब्रह्मयुगम, फिर प्रेमालू, फिर मंजुमल बॉयज एंड अभी the goat life. अगर मैं the goat life इस फिल्म को एक लाइन में रिव्यू करूं तो इतना ही कहूंगा कि this is the perfect film which should go to Oscar. आपको ऐसा लगेगा कि आप कोई हॉलीवुड फिल्म देख रहे हो। एक एक फ्रेम, एक एक सीन, एक एक विजुअल इतना डेंजर कैप्चर किया है भाई। आप बोल दोगे कि इसको तो टफ है शूट करना, जो कि देखने में अनबिलीवेबल सा लग जाता है। फर्स्ट हाफ में आपको एक रोमांटिक सॉन्ग भी देखने मिलेगा जिसको इतना ब्यूटीफुली शूट किया है, आपको देखने में बहुत मजा आएगा। ऊपर से ए आर रहमान का BGM throughout the film पूरे फिल्म को बांधने का काम कर देता है, ऐसा लगता है यही परफेक्शन है। अच्छा, जब आप इस फिल्म को कंप्लीट करोगे तो आपको एक और चीज महसूस हो जाएगा कि इन लोगों को वीएफएक्स सीजीआई से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। ये लोग जितना हो सके उतना दूर रहने की कोशिश करते हैं, क्योंकि इनका बिलीव है कि हमें जितना हो सके रियल प्रोसेस करना है, जितना हो सके रियल शॉट कैप्चर करना है, फिर चाहे जो करना रहे, जितना मेहनत करना है हम करेंगे। फिल्म के अंदर एक फ्रेम है जहां पर कैमल की आंख में Prithviraj Sukumaran का चेहरा नजर आना, उस फ्रेम को परफेक्टली कैप्चर करने के लिए 10 से 15 दिन तक वेट करना पड़ा, शूट करना पड़ा ताकि वो परफेक्ट कैप्चर होए। जब आप फिल्म की कहानी की ओर ध्यान दोगे तो आपको नजर आएगा कि फिल्म की कहानी बहुत ही सिंपल है, क्योंकि फिल्म का पूरा खेल फिल्म मेकिंग पे है एंड परफॉर्मेंस पे। अब परफॉर्मेंस की बात आ गई तो एक ही लाइन कहूंगा, Prithviraj Sukumaran के इस परफॉर्मेंस को देखने के बाद आप ये जरूर कह दोगे कि भाई इंडिया के पास आज के टाइम पे वो सारे एक्टर हैं जो शायद से वर्ल्ड के पास ना हो। इतना समझ लो कि यार उसने अपनी जान, आत्मा, सब का सब कुछ इस फिल्म के अंदर डाल के रख दिया है। आप सोचो जैसे जैसे उसकी तड़प ग्रो होते जाती है फिल्म में, आपकी रूह कांपते जाती है। स्पेशली सेकेंड हाफ में वो न्यूड होके चलता है, उसका वो ट्रांसफॉर्मेशन, उसके बदन की एक एक हड्डी दिखना, वो सारे चीज आपको लिटरली तड़पा के रख दे। आप बोलोगे कि यार कोई एक फिल्म के लिए इतना डेडिकेशन कैसे दे सकता है। सच बता रहा हूं, Prithviraj Sukumaran का ये काम आपके अंदर जो अच्छे परफॉर्मेंस है किसी भी एक्टर के ना, वो पूरे मेमोरी को खराब कर देगा, क्योंकि आप इसके गुणगान करोगे इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस है। आई I mean mean, मैं मैं हार गया हूं ऐसे काम को देख के यार। इतना डेडिकेशन अगर हमारे अंदर है ना तो भाई साहब हम भी अच्छी खासी पढ़ाई करके इंजीनियरिंग करके नागपुर में चाय का ठेला डाल दिए होते थे। सच्ची दिल से बता रहा हूं, मेरा तो ख्वाब बन गया Prithviraj Sukumaran को मिलने का, गले लगने का, और वो मैं मिल के रहूंगा। ओवरऑल the goat life एक ऐसी दर्दनाक फिल्म है जो आपको देखनी ही चाहिए। भले अभी कुछ लोग शाने बनेंगे कि that this film is not for everyone, अरे घंटा, this film is for everyone because cinema is for everyone and आप लोग का हक बनता है ये फिल्म आप देखो। आपको एक सिंगल सीन बोर की ना तो हक से बोलता हूं अनसब्सक्राइब कर देना चैनल को, आके कुछ भी बोर नहीं करेगा। इतना स्ट्रांग बांधा है फिल्म ने। मैं जिस थिएटर में था वहां पर मलयाली ऑडियंस अपने पूरे के पूरे फैमिली के साथ आए थे फिल्म को देखने, वो भी कंटेंट ओरिएंटेड फिल्म देखने के लिए। यार इससे बड़ी क्या जीत हो सकती है। So hats off to the entire team of the Goat Life. तुम मलयालम सिनेमा को ऑलरेडी बहुत आगे लेके आ गए हो। इनफैक्ट ऑडियंस थोड़ी पीछे हो गई है, क्योंकि जब आप लोगों की फिल्म अलग अलग इंडस्ट्री रीमेक करती तब ये लोग ढूंढते कि भाई ये मलयालम इंडस्ट्री से आए। लेकिन याद रखना एक दिन पूरा देश आपकी फिल्मों का वेट करेगा, ये मैं लिख के देता हूं, क्योंकि इतना back to back super hit और इतना यूनिक सिनेमा बनाना सब इंडस्ट्री के बस के बात नहीं है, और आने वाले पांच छह साल तक तो बनेगी भी नहीं जो बात आप लोग बना देते हो। गोट लाइफ को मैं दूंगा four out of five star and Prithviraj को तो मैं हंसता खेलता भाई मैं जान दे दूं उस बंदे के लिए, ऐसा काम क्या है भाई, मेरे को नींद ही नहीं आएगी दो तीन दिन तक यार, क्योंकि मैं कांप गया उसको देख के यार। सो ठीक है, अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, वरना कोई बात नहीं भाई, मैं तो मेरे लिए ये फिल्म देखा, मेरे को बहुत मजा आ गया।